हेलो दोस्तों, मेरा नाम ताजिर है और मेरे इस चैनल का नाम है Exam First Class. अगर आप मेरे इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो मैं आपको बताता चलूं कि मेरे इस चैनल पे मैं academic and everyday English usage के साथ साथ competitive एग्ज़ाम में आने वाले हर तरह के english से रिलेटेड क्वेश्चंस को डिस्कस करता हूं। मेरे इस चैनल पे अब तक मैं वन वर्ड सब्सटीट्यूट के टॉपिक पे एक सीरीज़ चला रहा था, जिसमें मैंने बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से थीमेटिकली कुछ वर्ड्स को डिस्कस किए हुए हैं। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरे पिछले वीडियोस को ज़रूर देखें। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ कंफ्यूजिंग वर्ड्स के जो competitive एग्जाम के नज़रिए से बहुत इंपॉर्टेंट है। Look, English is really large और इसमें बहुत सारे वर्ड्स ऐसे हैं जो दिखने में या सुनने में या पढ़ने में सेम लगते हैं। कंफ्यूजिंग वर्ड्स बहुत ही क्रिटिकल है क्योंकि कभी-कभी एग्जाम में हम गलत ऑप्शन को सिलेक्ट कर बैठते हैं। आमतौर पे कंफ्यूजिंग वर्ड्स उसकी मीनिंग, उसकी स्पेलिंग और उसकी पार्ट्स ऑफ स्पीच यानी कि whether it's a noun, pronoun, verb और प्रेपोजिशन, एडवर्ब एटसेट्रा, उसके ऊपर डिपेंड करता है। आज के इस वीडियो में हम एट ऐसे वर्ड पेयर के बारे में जानेंगे जो एग्जाम के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट तो है ही, प्लस बहुत इंटरेस्टिंग भी है। तो देर ना करते हुए शुरू करते हैं आज का वीडियो। करते हुए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों, आज का हमारा पहला पेयर ऑफ वर्ड्स है एक्सेप्ट एंड एक्सेप्ट। मेरे प्रोनाउंसिएशन से आपको पता चल ही गया होगा कि इसके प्रोनाउंसिएशन में कोई ख़ास डिफरेंस तो है नहीं सिवाय इसके स्पेलिंग के, और इसकी वजह से जब एग्जाम में हमको क्वेश्चन दिया जाता है हमारे रिस्पॉन्सेस में गड़बड़ी हो जाती है। तो इसको समझने के लिए हम चलते हैं एक सिचुएशन में। आम, आपके पास शादी के इनविटेशन कार्ड्स आते होंगे जिनमें आजकल अक्सर ऐसा लिखा हुआ होता है कि your presence is the greatest gift, please do not bring any gifts. तो आ, कहने का मतलब यह है कि आपका प्रेजेंट होना ही हमारे लिए बहुत बड़ा गिफ्ट है, आप कोई गिफ्ट ना लाएं। और हम ये सोचते हैं यार ऐसे कैसे हो सकता है कि हम शादी में जाएं और गिफ्ट लेके ना जाएं, ये तो बड़ा अजीब है। तो आ, अगर आप उसके रिप्लाई को सोचेंगे तो शायद से ऐसा होगा कि I will gladly accept your invitation except the part about not bringing gifts. Gift ना लाए ऐसा हो ही नहीं सकता, हम तो लेके जाएंगे भाई, कुछ ना कुछ तो गिफ्ट डेफिनेटली लेके जाएंगे। इसको समझाने का और एक तरीका मेरे पास ये है कि समझ लीजिए ये एक चॉकलेट बॉक्स है जिसको किसी ने मुझे गिफ्ट किया हुआ है। यहाँ से सारे चॉकलेट्स मैं खाऊंगा, लेकिन ये जो दो वाइट वाले हैं ये मुझे पसंद नहीं है, इनको मैं नहीं लूँगा। तो मैं इस बंदे को कह सकता हूँ कि I will accept the chocolate box and I will eat all of them inside except E X C E P T, except the white ones, ये मुझे पसंद नहीं है। इसको समझने का तीसरा तरीका जो है वो आप ये समझिएगा कि एक्सेप्ट जो है E X C E P T, उसमें एक एक्स मौजूद है। एक्स बोले तो क्रॉस, बोले तो नो। तो एक्सेप्ट छोड़ने को कहा जाता है, यू एक्सक्लूड समथिंग, और एक्सेप्ट जो है उसमें आप एग्री करते हैं कोई एक सिचुएशन से, कोई एक प्रपोजल से, कोई एक ऑफर से आप एग्री करते हैं, तब हम उसको कहते हैं एक्सेप्ट। हमारा अगला दो वर्ड है एडेप्ट एंड एडॉप्ट।
इन दोनों में प्रोनाउंसिएशन का डिफरेंस तो है, ये पहले वाले की तरह नहीं है कि प्रोनाउंसिएशन में कोई चेंजेस नहीं है, लेकिन यहाँ पे स्पेलिंग का गड़बड़ी है। एक यहाँ पे ए है, एक यहाँ पे ओ है, जो हमको कंफ्यूज करता है और एग्जाम में हम लोग रॉन्ग रिस्पॉन्स करके बैठते हैं। तो आप इस पिक्चर को देखिए जो हमारे समझने के आसानी के लिए मैंने लगाया हुआ है। ये एक कैट है जो एक नया जगह पे आया हुआ है, एक नया अपार्टमेंट में आया हुआ है, और ये एक किटन है जो ऑर्फन है, जिसके माँ बाप कोई और थे। अब इस नया कैट को लाया गया है यहाँ पे, और जो ओनर है वो स्टेटमेंट दे रहा है, वो कह रहा है कि the new cat needs to adapt to the environment of this big apartment. इस अपार्टमेंट के जो एनवायरनमेंट है उससे ये कैट पहले अपने आप को अडेप्ट करेगा, अपने आप को एडजस्ट करेगा before it adopts the orphan kitten. Adopt करने का मतलब है ओन करना, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने लिखा है अडेप्ट बोले तो एडजस्ट और change to fit into something new, और एडॉप्ट का मतलब हुआ take something as your own. तो बहुत सारे लोग बच्चों को एडॉप्ट करते हैं, बहुत सारे लोग कुछ पेट एनिमल्स को एडॉप्ट करते हैं, है ना। तो इसको समझने के लिए भी आप एक चीज़ को याद रख सकते हैं, एडॉप्ट जो है A D O P T, इसमें एक ओ मौजूद है, है ना। सो आप ओ से ओन याद रखिएगा, किसी चीज़ को अपना बनाना, adopt is owning, and adapt में जो ए है आप इसको ऐसा समझना कि ए से एडजस्टमेंट होता है। तो एडेप्ट ए मौजूद है, एडजस्टमेंट, एडॉप्ट ओ मौजूद है, owning something as your own. Move करते हैं अपने अगले वर्ड पे। हमारा अगला दो पेयर ऑफ वर्ड्स हैं आफ्टरवर्ड्स एंड आफ्टरवर्ड्स, ठीक है। आप देख सकते हैं एक में यहाँ पे ए है स्पेलिंग का और एक में यहाँ पे ओ है। अब जर्नलिस्ट कह रही है कि the author spoke to me afterwards, मतलब कोई कॉन्फ्रेंस चल रहा था यहाँ पे, उस कॉन्फ्रेंस के खत्म होने के बाद ऑथर ने जर्नलिस्ट से बात की। We had a great discussion about his afterwards in his recently released book. यहाँ पे आफ्टरवर्ड्स का मतलब ये हुआ कि ऑथर ने जो किताब लिखा था उसके एंड में उन्होंने अपने कुछ थॉट्स शेयर किए हुए थे, या तो किताब से रिलेटेड कोई आइडियाज शेयर किया हुआ था, जिसको हम आफ्टरवर्ड्स कह रहे हैं। तो afterwards refers to something happening later. याद रखिएगा आफ्टरवर्ड्स जो है ये वाला, ये टाइम के साथ रिलेटेड है, और आफ्टरवर्ड्स जो है क्योंकि यहाँ पे वर्ड ऑलरेडी है तो इसको आप याद रखिएगा ये किसी बुक या स्पीच के खत्म होने के बाद एज ए कंक्लूडिंग रिमार्क वो आता है। मूव करते हैं अपने अगले वर्ड पे। अच्छा, ये सबसे बड़ा कंफ्यूजन है, ये हमेशा से बहुत सारे लोगों में रहता है कि हम ऑल राइट लिखेंगे A L R I G H T या A double L R I G H T, all right लिखेंगे या इसको मिला के लिखेंगे। कभी-कभी हम एक मिस्टेक भी करते हैं, हम लिख लेते हैं A double L R I G H T, तो ये तो कंप्लीटली मिस्टेक है, इसको आप नहीं लिखेंगे कभी भी, ठीक है। आप या तो लिखेंगे A L R I G H T या तो आप लिखेंगे A double L R I G H T. अच्छा, अब इनमें डिफरेंस क्या है? अच्छा, it is all right to take a break as long as your work is all right with your supervisor. आप देख सकते हैं मैं कॉफ़ी ब्रेक के बारे में बता रहा हूँ क्योंकि कॉफ़ी पीने का जो माहौल है वो इनफॉर्मल है, मैंने यूज़ किया हुआ है A L R I G H T. लेकिन जब सुपरवाइजर का बात आया, जब मेरे बॉस के बारे में बात आया, तो मैंने यूज़ किया हुआ है A double L R I G H T. कहने का मतलब ये है कि ऑल राइट जो है ये एक इनफॉर्मल वे है ऑफ सेइंग ओके। अभी भी अगर आप कंफ्यूजन में हैं तो मैं आपको एक सीधा सीधा समझा देता हूं। जब आप बात करेंगे इनफॉर्मल, अ, कॉन्टेक्स्ट में तो आप कहेंगे ऑल राइट, जिसका मतलब है ओके। लेकिन समझ लो आप एग्जाम में इसी ऑल राइट को, इसी ओके को लिखना चाहते हो तो आप A L R I G H T नहीं लिखोगे क्योंकि ये तो इनफॉर्मल है, तो आप लिखोगे ऑल राइट, ठीक है, जिसका मतलब है एवरीथिंग इज ओके। तो आप इसको याद रखना कि एग्जाम में जब हम लिखेंगे तो क्योंकि एग्जाम हमेशा फॉर्मल होता है, आप इनफॉर्मल, अ, लैंग्वेजेस या वर्ड्स या फ्रेजेस उसमें यूज़ नहीं कर सकते, तो हम लिखेंगे A double L R I G H T. तो all right and A double L R I G H T, all right में, um, they mean the same thing except that the first one is, uh, used in informal language and the second one is used in formal language. चलते हैं हम अपने अगले पेयर ऑफ वर्ड्स पे जो है एवेंज एंड रिवेंज। अच्छा, मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है एवेंज फॉर जस्टिस और रिवेंज फॉर इमोशंस। इसको समझने का एक आसान तरीका ये है कि एवेंज जो है वो है किसी और के लिए जस्टिस को ढूंढना या जस्टिस को सीक करना। जैसे कि एक, अ, मूवी में जो कैरेक्टर्स होते हैं, एक हीरो है जिसके फैमिली को विलन ने मार दिया है। अब हीरो जो है इस मूवी का वो कह रहा है कि I will take avenge, मैं एवेंज लूंगा। किस चीज का? मेरे फैमिली के हत्यारों को मैं मार के उसका एवेंज लूंगा। वो अपने लिए नहीं कह रहा है, वो अपने फैमिली के लिए कह रहा है, किसी और के लिए कह रहा है। और रिवेंज जो है ये एक पर्सनल रिटेलिएशन है, किसी के साथ किसी ने कुछ बुरा किया। जैसे कि एक बंदा है जिसके साथ किसी ने बुरा किया हुआ है और वो बहुत दुख में है और वो कह रहा है कि मैं इस चीज का, जिसने भी मेरे साथ बुरा किया है, मैं डायरेक्टली उससे अपने साथ जो बुरा हुआ है उसका मैं रिवेंज लूंगा। तो एग्जाम्पल मैंने यहां पे दिया हुआ है, the king touched his sword and said I will avenge my son's murder no matter what.
तो एक किंग है जिसके बच्चे को किसी ने मार दिया है और वो अपने तलवार पे हाथ रख के कसम खा रहा है कि मैं अपने बेटे का बदला लूँगा जिसने भी मेरे बेटे को मारा है। तो उसने खुद के लिए नहीं कर रहा है, वो अपने बेटे के लिए कर रहा है। अब आप दूसरा एग्जाम्पल देखिए, Her pain turned into a burning desire for revenge on those who wronged her. तो यहाँ पे इस बंदी के साथ कुछ लोगों ने गलत किया, कुछ बुरा किया और वो जो है उसके अंदर में एक ज्वालामुखी पैदा कर रहा है और वो सोच रही है कि मैं उन लोगों के ऊपर जिन लोगों ने मेरे साथ गलत किया है मैं इनके ऊपर रिवेंज लूँगा। सो एवेंज और रिवेंज का मतलब सेम है, बदला लेना, लेकिन एवेंज जो है वो इनडायरेक्ट है, डायरेक्ट नहीं है, वो किसी और के लिए बदला ले रहा है। और रिवेंज जो है वो डायरेक्ट है, वो खुद के ऊपर किसी रॉन्ग के लिए बदला लेना चाहता है। ठीक है, Let's move ahead to the new pair of words. अब हमारा न्यू पेयर ऑफ वर्ड्स है अटेन और ऑब्टेन। राइट साइड में पिक्चर पे ध्यान दीजिए, यहाँ पे एक पिक्चर है, यहाँ पे एक लड़की है जो बहुत सारे, अ, स्टिकी नोट्स यहाँ पे लगा रही है। ऑब्वियसली ये कोई स्टूडेंट होगी जो अपने गोल के बारे में या फिर अपने प्लान के बारे में ये सारे स्टिकी नोट्स पे लिख के वो अपने में एक प्लान बना रही है कि किस तरह से मैं अपने गोल को प्रोसीड करूँगी। सो अटेन जो है ये अपने गोल को अचीव करने के लिए बनाया जाता है। Attain is used for achieving goals, इसलिए मैंने लिखा हुआ है attain goals but obtain items. Items बोले तो टेंजिबल आइटम्स जिसको हम टच कर सकते हैं। तो मैंने दो एग्जाम्पल दिए हुए हैं यहाँ पे। With patience you can attain anything you desire, आप कुछ भी अटेन कर सकते हैं, कुछ भी पा सकते हैं। He obtained a visa to travel to the United States. अब उसको एक वीजा मिल गया जो वो टच कर सकता है, जो फिजिकल है उसके हाथ में है। यहाँ पे राइट साइड में अगर आप पिक्चर देखें तो इसी लड़की के कॉन्टेक्स्ट में अगर हम पिक्चर को सोचें तो उसने गोल बनाया था कुछ अटेन करने का, कुछ रास्ते सिलेक्ट किए थे और फाइनली उसके हाथ में सर्टिफिकेट है जो उसने ऑब्टेन किया हुआ है। So she has obtained her certificate. Move करते हैं हम अपने अगले वर्ड पे। हमारा अगला पेयर ऑफ वर्ड्स है एम्बिगुअस एंड एम्बिवेलेंट। यहाँ पे दो चीज आप देख सकते हैं, A M B I, A M B I दोनों सेम है इस दोनों तरफ, जो डिफरेंस है वो यहाँ पे है। तो आप राइट साइड पे इस पिक्चर पे ध्यान दीजिए, ये बंदा बैठा हुआ है एग्जाम हॉल पे और ये कंफ्यूज दिख रहा है बहुत ज़्यादा। तो ये अपने क्वेश्चन पेपर की तरफ डेफिनेटली कोई क्वेश्चन लेके कंफ्यूज होगा, इंस्ट्रक्शन पढ़ा होगा किसी क्वेश्चन का, लेकिन बहुत सारा बार पढ़ने के बाद भी उसको कुछ समझ में नहीं आया कि वो एक्चुअली चाहता क्या है उस क्वेश्चन में। तो एम्बिगुअस में जो जी यू है उसको हम अलग कर लेते हैं। जी यू से आप ले लीजिए गाइडेंस, मतलब जो चीज़ एम्बिगुअस है उसको आपने बहुत बार देखा, बहुत सोचा, बहुत पढ़ा, लेकिन उसके बाद भी आपको समझ में नहीं आया, तो उसके लिए आपको गाइडेंस की ज़रूरत है।
तो मैंने गाइडेंस इसलिए लिखा क्योंकि जी यू से आपको गाइडेंस का पता चल जाएगा। So something that is ambiguous, for, for example the ambiguous instructions, ठीक है, लेफ्ट हिम फीलिंग एम्बिवेलेंट। अब हम आते हैं एम्बिवेलेंट पे। एम्बिवेलेंट का मतलब है अनश्योर, यू आर कंफ्यूज्ड, ठीक है, एम्बिवेलेंट इज कंफ्यूज्ड। तो कोई चीज अगर एम्बिगुअस होगा जिसमें मुझे गाइडेंस की जरूरत है, जब तक मैं गाइडेंस ना लूं तो मैं एम्बिवेलेंट सिचुएशन में ही रहूँगा, है ना। तो इसीलिए मैंने लिखा हुआ है ambiguous is unclear, you are not sure, you need guidance. And ambivalent एक फीलिंग है, एम्बिगुअस बाहर से आता है, एम्बिवेलेंट अंदर से आता है। जब आप किसी इंस्ट्रक्शन को देखते हैं, जब आप किसी सिचुएशन से मीट करते हैं जो आपको समझ में नहीं आ रहा है, वो एम्बिगुअस है। उस सिचुएशन को देख के जो आपके अंदर में फीलिंग आता है, दैट फीलिंग इज एम्बिवेलेंट। चलते हैं हम अपने लास्ट, uh, पेयर ऑफ वर्ड पे। तो हमारा लास्ट पेयर ऑफ वर्ड्स है एलेज्ड एंड एलिजिडली। ये दोनों, uh, लीगल टर्म्स में बहुत यूज होता है, न्यूज़ रिपोर्टिंग या इंसिडेंट रिपोर्टिंग के टाइम पे भी बहुत यूज होता है। इसको समझने के लिए आप अपने राइट साइड पे ध्यान दीजिए। यहाँ पे एक थीफ है जो एक, अ, खिड़की तोड़ रहा है, अंदर जाने का कोशिश कर रहा है और वहाँ से कुछ चुराने का भी कोशिश कर रहा है। अब आप समझ लो, पुलिस ने तफ्तीश किया, इन्वेस्टिगेशन किया और उनको इनफ एविडेंस मिला कि ये जो बंदा है यही बंदा इस घर में एंट्री किया था। हालाँकि वो श्योर नहीं है, वो टोटली श्योर नहीं है, लेकिन उनको जो इंसिडेंटल एविडेंस, सिचुएशनल एविडेंस जो मिले हैं कि कपड़ों से, उसके जूते से, उसके, उसने जो टूल यूज़ किया उससे, उनको लगा कि ये बंदा ही चोर हो सकता है। तो पुलिस ने ये सिचुएशनल एविडेंस जो उनके मिले हैं उनके बेसिस पे इस बंदे को चार्ज किया। तो the alleged thief was allegedly seen entering the house late at night. कहने, कहने का मतलब ये है, द एलेज्ड थीफ मतलब जो सिचुएशनल एविडेंसेस मिले हैं के हिसाब से यही बंदा चोर लग रहा है। याद रखिएगा, not sure. Was allegedly seen entering the house late at night. Allegedly मतलब लोगों के हिसाब से, र्यूमर के हिसाब से, जो वहाँ पे सुनने में आया है उसके हिसाब से। तो अगर आप इसको सीधा सीधा समझे, alleged describe something claimed without proof. ये बिना प्रूफ का है। ये वर्ड यूज कर देता हूँ ताकि आपको याद रहे। फॉर्मल चार्जिंग। अब फॉर्मल चार्जिंग का मतलब ये नहीं है कि सारे प्रूफ एकदम कॉन्क्रीट है, नो। एविडेंशियल, सिचुएशनल, सर्कमस्टेंशियल जो एविडेंसेस है उसके हिसाब से वो एलेज्ड है। और allegedly refers to how the claim is made. यहाँ पे क्लेम कैसे बनाया गया, र्यूमर के तौर पे, जो लोगों ने कहा उसके हिसाब से, कुछ कंफ्यूजिंग जो रिपोर्ट्स मिले हैं उसके हिसाब से, इसीलिए हम इसको कहते हैं एलेजेडली। चलिए इसको और थोड़ा सा आसान कर लेते हैं। यहाँ पे दो एग्जाम्पल सेंटेंस पे हम नजर डालेंगे। So first example sentence is alleged thief was arrested by the police and charged with crime. Alleged thief का मतलब हुआ वही जो मैंने आपको बताया था कि सिचुएशनल जो एविडेंसेस मिले हैं उसके हिसाब से वही बंदा चोर है। हो सकता है कि एंड में जाके ये पता चले कि वो चोर है ही नहीं, ठीक है ना।
और सेकंड एग्जाम्पल में बता रहा हूँ, the company allegedly violated environmental regulations. इस कंपनी ने र्यूमर में जो सुनने को आया, जो बातों बातों में जो पता चला, उसके हिसाब से इन्होंने एनवायरमेंटल रेगुलेशंस माना नहीं है, leading to a government investigation, जिसकी वजह से गवर्नमेंट ने एक इन्वेस्टिगेशन बिठाया हुआ है। So let us quickly go ahead and revise all the words that we have learned today. हमारा पहला वर्ड था एक्सेप्ट एंड एक्सेप्ट। यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि इस एक्सेप्ट जो वर्ड है इसके एक्स पे आप याद रखिएगा, एक्स का मतलब है क्रॉस, विच मीन्स नो। ठीक है, easy हो गया। अब हम चलते हैं आगे। हमारा दूसरा पेयर ऑफ वर्ड्स था एडेप्ट एंड एडॉप्ट। एडेप्ट में मैंने आपको ए के बारे में बताया था, वो एडजस्टमेंट का एक, अ, सिग्निफाई करता है, और एडॉप्ट में मैंने आपको ओ बताया था जो ओनिंग के बारे में बताता है, है ना। Let's move to our next pair of words, afterwards और आफ्टर वर्ड्स। ये क्योंकि डब्ल्यू ओ आर डी एस है तो ये शब्द के बारे में बताता है। शब्द कहाँ पे आते हैं, या तो राइटिंग में या तो स्पीच में। और आफ्टर वर्ड्स जो है वो टाइम के साथ कनेक्टेड है। हम टाइम को मेंशन करते हैं कि कुछ होने के बाद में। Okay, moving ahead, all right and all right, A double L, इन दोनों में कोई खास फर्क है नहीं। पहला वाला इनफॉर्मल है और दूसरा वाला फॉर्मल है। मूव करते हैं अपने अगले पेयर ऑफ वर्ड्स पे, एवेंज और रिवेंज। एवेंज इनडायरेक्ट है, किसी और के लिए वो बदला लेना चाहता है, और रिवेंज पर्सनल है, खुद के लिए वो बदला लेना चाहता है। Moving ahead, attain and obtain. Attain, आप एक गोल को अटेन करने के लिए रास्ते चुनते हैं, स्ट्रेटजीज बनाते हैं, और ऑब्टेन जो है वो कुछ आपके हाथ में जो कॉन्क्रीट है, टेंजिबल है, जिसको आप छू सकते हैं। Moving ahead, ambiguous and ambivalent. Ambiguous के बारे में मैंने आपको बताया था कि ये बाहर से आता है। आपको, आपने कुछ इंस्ट्रक्शन देखा, आपको कुछ बताया गया कि आप कुछ पढ़ रहे हैं जिसको आपको समझ में नहीं आ रहा है, जिसके लिए आपको गाइडेंस चाहिए। और एम्बिवेलेंट जो है, जब आप कंफ्यूज होते हैं, जब आप, when something is ambiguous in front of you, your mind is ambivalent, you are confused, that's a feeling that is generated from inside. Moving ahead, last word है एलेज्ड। जैसे कि मैंने पहले बताया कि दोनों में से कोई भी कॉन्क्रीट नहीं है, आप फाइनल कंक्लूजन में नहीं पहुंच सकते। हालांकि एलेज्ड जो वो इस बात को एक्सप्रेस करता है कि सिचुएशनल एविडेंस के तौर पे जो हमको एविडेंसेस मिलते हैं उसके हिसाब से हम चार्जेस फ्रेम करते हैं या फिर उंगली उठाते हैं किसी पे। लेकिन एलेजेडली जो है वो वीकर है। इसमें हम र्यूमर जो है, बातों बातों में, लोगों की बातों में या फिर ऐसे हवा हवा में जो इंफॉर्मेशन आते हैं उसके ऊपर जो आरोप होते हैं उसको हम कहते हैं एलेजेडली। तो दोस्तों ये थे आज के वर्ड्स। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप इसको लाइक करना ना भूलें, साथ-साथ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आगे के अपडेट्स आपके पास आते रहे। मेरे इस वीडियो को अपने यार दोस्तों के साथ, अपने जानने वालों के साथ, जो competitive एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं उनके साथ, और जो english सीख रहे हैं उनके साथ शेयर करना ना भूलें। जाते-जाते मैं आपको ये बताता चलूँ कि मेरे ये कंफ्यूजिंग वर्ड्स का सीरीज़ आगे के वीडियोस में भी चलते रहेंगे। Thank you so much for watching my video. मिलते हैं अगले वीडियो में।